मैं आज आपको air fryer में करेλο को कैसे fry करना है दिखाऊंगी तो सब से पहले करेλο को air fryer में डाल देते हैं फिर हम इसमें डालेंगे सिर्फ एक चम मच तेल फिर हम इसको shake कर देते हैं और अब इसको air fryer में डाल देंगे फिर air fryer का mode हम change करेंगे वेजी टेबल्स पे और फिर इसको हम सेट कर देंगे एंड इसको पंदरा मिनट के लिए 200 डिग्री पे चला देंगे तो पंच मिनट के बाद हम चेक करेंगे एंड इसको एक बारी हम शेक कर लेंगे देखिए अल्मोस्ट 50 परसंट डन है ये अभी मैं आपको फोर मिनट के बाद दिखाऊंगे सो अब निकाल के देखते हैं ये देखिए हमारे करेले बिल्कुल तयार हो चुके हैं बिल्कुल लेस सॉइल में कि ये पूरे करंची हो गया है सो इट वरक्स